हाय फ्रेंड्स, आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ बच्चों के लिए ये बहुत ही healthy और टेस्टी स्नैक्स की रेसिपी। अगर आपके बच्चे भी हरी सब्जियाँ खाने में परेशान करते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों को ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए यहाँ पे अंडे। तो मैंने यहाँ पे चार अंडे लिए हैं। अंडे आप अपने हिसाब से इसमें थोड़े से ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे इन चार अंडों को पहले हम अच्छे से तोड़ लेंगे और फिर हम इसे अच्छे से फेंटेंगे। अच्छे से फेंटने के बाद अब इसमें हम थोड़े से मसाले डालेंगे। तो आधा छोटी चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर, थोड़ी सी हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे एक चौथाई चम्मच, एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, साथ ही में डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। और इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए हम इसमें डाल देंगे ये मैगी का मसाला, जो मैजिक मसाला आता है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब सारे मसालों को फिर से हम अंडे में अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अच्छे से हम इसको फेंट लेंगे। इसे हम जितना अच्छे से फेंटेंगे हमारा ये जो omelet है उतना ही फ्लफ़ी बनेगा। और अब इसमें हम डालेंगे सब्जियाँ। तो सब्जियाँ आप अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। मैंने इसमें थोड़े से बारीक कटे हुए टमाटर, थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ी सी इसमें पत्ता गोभी डाल देंगे, थोड़ा सा कद्दूकस करके हम इसमें गाजर डाल देंगे, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। आप इसमें स्वीट कॉर्न डाल सकते हैं, आप इसमें बिल्कुल बारीक कट करके पनीर भी डाल सकते हैं। सब्जियां आप अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। अब इन सारी सब्जियों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक बार और अच्छे से इसको फेंट लेंगे। तो ये देखिए रेडी है। अब चलिए फटाफट गैस की साइड चलते हैं। पैन में हम डालेंगे बटर। तो बटर ही डालना है आपको इसमें, बटर से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो बटर को इस तरीके से हम फैला देंगे और जैसे ही बटर अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर हम एक बार और इसे फेंट के तब इसमें डालेंगे। गैस की फ्लेम को आपको यहाँ पे लो टू मीडियम रखना है, मीडियम या हाई नहीं करना है। और इसको चारों साइड फैलाने के बाद अब हम इसे ढक के लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे। बीच बीच में इसको हम चेक भी करते रहेंगे और थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे ये जो omelet है नीचे से अच्छे से सिक गया है, ऊपर से भी अच्छे से सिक गया है। अब हम इसे धीरे से पलटेंगे इस तरीके से। बस आपको ध्यान रखना है पलटते समय नीचे से ये अच्छे से सिक जाना चाहिए। अगर नहीं सिकेगा जब आप इसे पलटेंगे ना तो ये टूट जाएगा, इसलिए आप इसे ढक के ही अच्छे से पका लें। और अब इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए अब इसके ऊपर हम डाल देंगे चीज़ स्लाइस। मैंने यहाँ पे चीज़ स्लाइस का यूज़ किया है, आप मोज़रेला चीज़ या प्रोसेस चीज़ कुछ भी इसमें डाल सकते हैं। इसके ऊपर डाल देंगे थोड़े सा ऑर्गेनो, थोड़े से चिली फ्लेक्स। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखेंगे और लो फ्लेम पे हम इसे ढक के पकाएंगे, जिससे जो ऊपर की चीज़ है वो भी अच्छे से मेल्ट हो जाए और नीचे की साइड से भी अच्छे से सिक जाए। साथ ही में थोड़ा सा बटर भी डाल देंगे साइड में।
और थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे नीचे से ही अच्छे से सिक गया है, एक बार आप चेक कर लें। और ऊपर से जो चीज़ है ना, ये भी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब हम क्या करेंगे, स्पून लेंगे और इस चीज़ को ना इस तरीके से इसके ऊपर फैला देंगे। साथ ही में इसके ऊपर थोड़ा सा हम टमाटो केचप भी डाल देंगे, इसे भी इसके ऊपर फैला देंगे। और ये लीजिए, ये बहुत ही यम्मी हमारा स्नैक्स बन के रेडी है। बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बच्चे जैसे हरी सब्जियां नहीं खाते हैं, बहुत ड्रामा करते हैं खाने में, तो इस तरीके से बच्चों को आप हरी सब्जियां भी खिला सकते हैं। बाद में इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दें या थोड़ी सी बारीक कटी हुई सब्जियां भी आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। और ये बहुत ही यम्मी हमारा स्नैक्स बन के रेडी है। बच्चे क्या बड़े क्या सभी को ही बहुत पसंद आएगा। अब मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।